हलो फ्रेंड वेलकुम टू स्टेडी विद रचना आज का हमारा ये वीडियो इन्वारिन्मेंट वेज वीडियो है जिसमें की इन्वारिन्मेंट से लेटेड कुश्चन जो की UPSC, SSC, CTAT, Railway, SuperTAT जिसे एक्जाम्स के लिए इंपोर्टेंट है जिसलिए स्टार्ट करते हैं अपना सेशिद भोरो तलोकों को प्रह जादा मास्पेशिया और बोडी मास्ट बनाने की अवशक्ता होती है इस उद्देश के लिए उन्हें ऐसा आहा लेने की अवशक्ता होती है जो किससे भरपूर है आपके ऑप्शन्स हैं हार्बोहाइडरेट, बसा, बिटामिन, प्र प्रोटीन और इस कुश्छन का राइट अंसर है प्रोटीन बोरो तलोकों को प्रह जादा मास्पेशिया और बोडी मास्ट बनाने की अवशक्ता होती है इसके लिए उन्हें ऐसे आहार का सेवन करना चाहिए जो प्रोटीन से भरपूर होता है नेक्स कुश्छन दिखा कि म डैस के लिए रोजाना तालाव से लाए पानी में फिटक्री डालती है आपके ऑप्शन्स हैं हलके निलंबित अब द्रव्यों को अफशादित करने कठोड जल को म्रदू जल में परिवर्दित करने पानी में मौजूद रोगाणियों को खत्म करने पाने को रंगरहित करना इस कोशन का राइट अंसर है रेखा कि मातालाव से लाए पानी में फिटक्री इसलिए डालती है ताकि जिससे तालाव के पानी में जो अबद्रब है वो उस फिटक्री से हट जाए नेक्स कोशन खादिस रंकला की संकल्पना को पढ़ाने में विद्यार्तियों के अधिक्तम भागिदारिता के लिए निमलिकित में से कौन से स्रिक्षन व्यू रचना सबसे प्रवाबी होगी आपके ओप्शन्स हैं स्यामपट पर लिखी विविन खादिस रंकलाओं के सबी उधारण को देखकर लिखने के लिए विद्यार्तियों से कहना जीवों के प्ले कार्ट्स बनाना और विद्यारतियों के समू को विविन खादिस रंखला को सोचते हुए उन्हें विवस्तित करने के लिए कहना विविन आवाओं में चलने वाली संभावित खादिस रंखला के खोज करने के लिए विद्यारतियों को कहना विध्यार्तियों को internet से सम्म्मधित जानकारे एकार्ट करने के लिए कहना और इस question का right answer है जीवों के play cards बनाना और विध्यार्तियों के समू को बिविन खाद्ग रंकलाओं को सौशते होए उन्हें विवस्तित करने को कहना खादिस रंकला की संकल्पना को पढ़ाने में विद्यारतों की अधिक्तम भागिदाईता के लिए सिच्चार्थियों के लिजीवों के प्ले कार्ट्स बनाना और सिच्चार्थियों के समू के समू को बेविन हाद स्रिंकलाओं को सोचते हुए उन्हें विवस्तित करने के लिए कहना सबसे प्रवाबी होगा रेत और नमक के मिश्रण को प्रथक करने के लिए प्रक्रियाओं के निमलिकित चार क्रमों में से किसका उप्यों किया जाना चाहिए आपके ओप्शन से बास्पन अवसादन निस्तारण निश्यंदन और इस कोशन कर राइट अंसर है निश्यंदन निस्तारण बास्पन अवसादन रेत और नमक के मिश्रण को प्रथक करने के लिए प्रक्रियाओं के चार क्रमों का प्रियोग किया जाता है जो निमलिकित है निश्यंदन निस्तारण वास्पन अवसादन एक विज्ञान सिच्छिका स्वसन प्रकरण पढ़ाने के बाद प्रिक्षा का आयूजिन करती है और यह देखती है कि अधिकांस विद्यासी स्वसन और सांस लेने के बीच अंतर को नहीं समझते हैं यह किसके कारण हो सकता है आपके options हैं यह उनकी कच्छा अध्यापिका नहीं है विद्यारती प्रेश्ण को सही तरीके से नहीं समझ सके शिक्षका की कच्छा में प्रय बहुत अनुसाशन हिंता रहती है व्यकक्ष्या में प्रभावी तरीके से संबंदिस संकल्पना को व्यक्ष्याईत नहीं कर सकी और इस question का right answer है व्यकक्ष्या में प्रभावी तरीके से संबंदिस संकल्पना को व्यक्ष्याईत नहीं कर सकी next question निमली कित्में से भोजन बनाने का कौन सा तरीका अच्छा है आपके उप्शन्स हैं सब्जियों को काटना और तब उन्हें चलते पानी में धोना सब्जियों काटने और पकाने से पहले उन्हें कुछ समय के लिए धूप में रखना वैक्टिरिय नेस्ट करने के लिए सब्जियों को गेरा तलते हुए पकाना सब्जियों को अच्छी तरह से धोना और फिक काटना और इस कॉशन का राइट अंसर है सब्जियों को अच्छी तरह से धोना और फिक काटना भूजन बनाने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि सबसे पहले सबजी को अच्छी तरे धो लें फिर उसके बाद उसे काटें पर्यावरण अध्यन की इस चिका वायू प्रकरण को पढ़ाते समय यह प्रदसित करना चाहती है कि वायू में भार होता है और वह जगे घेरती है उसकी सहयोगी इस उद्देश के लिए उसे निमले के चार भीन गतिविद्यां सुझाते हैं आपके उप्शन से खाली उल्टा बीकर पानी की सत्य के उपर रखे और उसी नीची दखे लें इस्ट्रो के माधियम से जू उस खिचना गुबारे में हवा भणना दो भरे हूँ गुबारे एक चड़ में बांदें तता सामवे वस्ता में लें आए तब किसी एक गुबार बी और डी ओर और सी ए और बी और इस क्वेशन के राइट अंसर है आप्शन ए और डी उपरुक दिये गए प्रशन के ए और डी सही उत्तर है नेक्स्ट कुशन एक सिक्ष का तनावगरस बच्ची की पैचान कर सकती है जब बच्च्या निमलिकित ब्यवार परदिसित करता पढ़ाई में पूर्ण एका गरता पहुत बात करना हाइपर एक्टिविटी यानि कि आतिशक्रियता आक्रात्मक व्यवार इस कुशन का राइट असर है आक्रात्मक व्यवार जब कोई बच्चा आक्रात्मक व्यवार करता है तो वह तनाप से ग्रस्थ होगा पानी के साथ प्रियों करते हुए जोती यह देखती है कि स्टील की खाली कटोरी पानी पर तेरती है लेकिन लोही की एक छोटी कील डूब जाती है इसे किस तत्ति द्वारा व्याख्याई किया जा सकता है आपके ऑप्शन्स हैं इस्टील की कटोरी पर लगने वाला बल उसके भार के तुलना में जादा है जबकि लोही की कील पर लगने वाला बल उसके भार के तुलना में कम है लोही के कील पर लगने वाला बल उसके भार के तुलना में ज्यादा है जबकि इस्टील की कटोरी पर लगने वाला बल उसके भार के तुलना में कम है। लोहा पानी की तुलना में भारी है और स्टील पानी की तुलना में हलका है और स्टील पानी की तुलना में भारी है और इस question का right answer है इस्टील की कटोरी पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में ज़्यादा है जबकि लोही कील पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में कम है नेक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक्सक और जीव जंतियों दोनों में मिलता है किसके लिए मच्छी गर यानि कि एक्विरियम में हवा वाला पंप रखा जाता है आपके ओप्शन्स हैं जलिय पौदों को अधिक कारवन डाई ऑक्साइड उपलब्द कराने अधिक ओक्सिजन को पानी में गुलने देने एक्विरियम की सोवा बढ़ाते पानी को साफ करने और इस कोईशन का राइट अंसर है अधिक ओक्सिजन को पानी में गुलने देने एक्विरियम में हवा वाला पंप इसलिए रखा जाता है ताकि उसमें अधिक ऑक्सिजन घुल सके जब एक मचली को पहले से उबले लेकिन कमरे की तापमान पर ठंडे किये गए पानी से भरे एक्विरियम में डाला जाता है तो वे मर जाती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मचली गर यानि कि एक्विरियम का पानी आपको उप्चन से ऑक्सिजन रहित है मचली द्वारा पाने के युग नहीं है खनीज रहित है मचली के तैनने के युग नहीं है और इस कुशन का राइट अंसर है युग की खनीज रहित है जलिये जीव अपने पोशन के लिए जल में पाए जाने वाले खनीज पदार्तों पर निर्वद होते हैं चुक्कि जल को वलने से उनके खनीज नस्ट हो जाते हैं अते ऐसे जल से एक्वेरियम में मचली मर जाती है नेक्स्ट कुश्चिन निम लिखित में से कौन सा चान की सते की जिसे इस्ताओं की बारे में सबसे अच्छा वर्डन करता है आपके उप्शन्स हैं पानी नहीं, परियाप्त हवा, उच्छे पहाड पानी नहीं, गहरे गड़े, उच्छे पहाड हवा नहीं, गुरुत्व नहीं, पानी नहीं, हवा नहीं, गुरुत्व नहीं, संतल सतय और इस question का right answer है, पानी नहीं, गहरे गड़े, उचे पहाड चान की सतय पर पानी नहीं है, गहरे गड़े और उचे पहाड है Next question निमली कित्मे से कौन से सब्द समूँ? इस question का है लोह हमोगलोविन अनिमीय आमला उम्मित करते हूं environment के ये questions आपको पसंद आएंगे कि ऐसे ही और वीडियो के लिए चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बूले थैंक यू